हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, काफी अच्छी शेप मानी जाती है यह। इनकी हथेली स्क्वायरिश शेप में होती है, ऐसे व्यक्ति काफी हार्ड वर्किंग होते हैं। और अगर फिंगर्स भी थिक हों, जैसे यहाँ पर नजर आ रही हैं, काफी थिक फिंगर्स इनकी, जो इन्हें अच्छी एनर्जी और स्टेमिना देने वाली हैं। और फिंगर्स के ऊपर काफी सारी बारीक खड़ी रेखाएँ नजर आ रही हैं यहाँ पर, काफी क्लियर, जो इस तरह की रेखाएँ हैं जिनके बारे में बात कर रहा हूं। ऐसी खड़ी रेखाएँ व्यक्ति को एक फ्रेंडली नेचर देती हैं, एक मिलनसार नेचर देती हैं। तो काफी अच्छी नेचर यहाँ पर इनकी नजर आ रही है। और इनकी जो फिंगर है, सबसे छोटी फिंगर जिसे मरकरी फिंगर कहते हैं, और इनकी सूर्य फिंगर, इन दोनों के बीच में एक फेयर गैप नजर आ रहा है। यह गैप व्यक्ति को इंडिपेंडेंट बनाता है, रिस्पॉन्सिबल बनाता है। ऐसे व्यक्ति जिनकी इन फिंगर्स में गैप होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेना बखूबी जानते हैं और इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज छोटी एज से ही आ जाती हैं। और आप देख सकते हैं इनकी जो फिंगर्स की लेंथ है काफी अच्छी है। सूर्य फिंगर की लेंथ यहाँ पर ज्यादा है इनकी गुरु फिंगर के मुकाबले। यहाँ पर आप देख सकते हैं सूर्य फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है काफी अच्छी क्रिएटिव क्वालिटीज को। और इवन गुरु फिंगर भी यहाँ पर ज्यादा शॉर्ट नहीं है, हल्की शॉर्ट गुरु फिंगर यहाँ से इनकी सूर्य फिंगर से नजर आ रही है, लेकिन बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, जिस वजह से अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज भी रहेंगी और इनकी नॉलेज भी काफी अच्छी रहने वाली है। आगे आप देख सकते हैं कि शनि फिंगर को, बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर जो व्यक्ति को हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर देती हैं। ऐसे व्यक्ति जिनकी शनि फिंगर में कोई फ्ला ना हो, काफी मेहनती होते हैं और अपनी लाइफ में अपनी मेहनत के बलबूते पर ही लाइफ में तरक्की कर पाते हैं। और इवन इनकी मरकरी फिंगर की लेंथ को अगर चेक किया जाए, थिकनेस और लेंथ दोनों चीजों को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मरकरी फिंगर जो है वो लंबाई में बढ़कर इनके सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुँच रही है, जो काफी अच्छी लेंथ है। जितनी अच्छी लंबाई में मरकरी फिंगर होती है उतने अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स व्यक्ति के रहते हैं। तो यहाँ पर एवरेज लेवल के कम्युनिकेशन स्किल्स रहेंगे। और इवन हल्का सा इनका माउंट जो है, मरकरी माउंट लो सेट नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा लो सेट नहीं है, लेकिन थोड़ा सा लो सेट होता हुआ, जिस वजह से थोड़ी शाई नेचर रहने के चांसेस रह सकते हैं। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा यहाँ पर एक लाइन।
कुछ इस तरह से बाकी के माउंट के मुकाबले हम चेक कर सकते हैं, इनका जो मरकरी माउंट है लो सेट है, थोड़ा सा दबता हुआ अंदर की तरफ, और इस माउंट के ऊपर काफी सारी खड़ी रेखाएँ हैं जिन्हें हम काफी शुभ मानते हैं। इस माउंट के ऊपर खड़ी रेखाओं का होना व्यक्ति के बिजनेस एक्यूमेन को एनहेंस करता है, कम्युनिकेशन स्किल्स को भी बेटर करता है। और यहाँ पर चार खड़ी रेखाएँ मुझे नजर आ रही हैं, जिस वजह से एक स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन इनके भीतर रहेगा। और जो शाइनेस वाली क्वालिटी है उसको भी यह ढक लेती हैं। अगर इस तरह की लाइंस हों तो शाइनेस बेशक रहती है अंदरूनी तौर पर, लेकिन ऐसा व्यक्ति जाहिर नहीं करता। तो ओवरऑल मरकरी माउंट को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पर खड़ी रेखाएँ मौजूद हैं जो इनको काफी अच्छे बेनिफिट्स देंगी। आगे चेक करते हैं बाकी के माउंट्स को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका सूर्य माउंट अंदर की तरफ दबता हुआ, लेकिन एक सूर्य रेखा यहाँ पर मौजूद है। बेशक बहुत ज्यादा लंबी सूर्य रेखा नहीं है, लेकिन एक क्लियर कट सूर्य रेखा का होना भी व्यक्ति को बेनिफिट्स देता है। इस तरह की सूर्य रेखा व्यक्ति को ओल्ड एज में चलकर बेनिफिट्स देती है। 60 की एज के बाद ऐसा व्यक्ति काफी अच्छा नेम एंड फेम बना लेता है, सोसाइटी में अपनी काफी अच्छी रिकॉग्निशन क्रिएट कर लेता है। तो यहाँ पर सूर्य माउंट इनको अच्छे रिजल्ट देने वाले नजर आ रहे हैं। बहुत ज्यादा उभरा हुआ नहीं है सूर्य माउंट, लेकिन रिजल्ट्स अच्छे रहेंगे। आगे आप देख सकते हैं इनके शनि माउंट को। शनि माउंट यहाँ पर एवरेज है, बहुत ज्यादा उभरा हुआ नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा दबता हुआ भी नहीं है। स्ट्रगल रहेगी लाइफ में, अप्स एंड डाउन्स भी रहेंगे, क्योंकि इनकी जो शनि रेखा है थोड़ी ओवरलैपिंग के साथ नजर आ रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर इस लाइन को मैं ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है। यहाँ से कुछ इस तरह से चलती हुई और यहाँ पर फिर से थोड़ी सी ओवरलैपिंग, और इवन आगे भी यहाँ पर थोड़ी सी लाइन या ओवरलैपिंग के साथ ही बढ़ रही है। जब भी शनि रेखा एक स्ट्रेट लाइन होने की बजाय इस तरह से ओवरलैप होकर आगे बढ़े तो यह लाइफ में आने वाली दिक्कतों को भी शो करती है। ऐसे व्यक्ति को लाइफ में काफी हार्डशिप्स का भी सामना करना पड़ता है, लेकिन प्रोग्रेस भी काफी अच्छी रहती है, क्योंकि शनि रेखा बेशक थोड़ी ओवरलैप हो रही है लेकिन ऊपर तक पहुँच रही है और शनि माउंट तक यह रेखा हमें पहुँचती हुई दिखाई दे रही है। और इवन शनि माउंट के ऊपर छोटी-छोटी एक से ज्यादा रेखाएँ भी नजर आएँगी आपको। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा। इस तरह की खड़ी रेखाएँ शनि माउंट के ऊपर आपको नजर आ रही होंगी, जिन्हें हम एक तरह से असिस्टेंट फेट लाइंस कह देते हैं। जितनी ज्यादा खड़ी रेखाएँ होती हैं उतनी ज्यादा व्यक्ति के इनकम सोर्सेस बन जाते हैं। ओल्ड एज में चलकर यहाँ पर तो काफी अच्छे सोर्स ऑफ इनकम रहेंगे, लेकिन यहाँ पर बीच-बीच में जो ओवरलैपिंग हमें नजर आई इनकी शनि रेखा में, यह इंडिकेट करती है अप्स एंड डाउन्स को। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ रेखाएँ इनकी शनि रेखा को टच कर रही हैं, क्रॉस कर रही हैं या हार्डशिप्स को शो कर रही हैं, लेकिन ओल्ड एज में चलकर इनको काफी अच्छे बेनिफिट्स होंगे और लाइफ में काफी अच्छी इनकम भी ये जनरेट कर पाएँगे। आगे बात करते हैं इनके गुरु माउंट की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गुरु माउंट एक प्रोमिनेंट गुरु माउंट इनके हाथ में नजर आ रहा है और अपवर्ड जाने वाली रेखाएं गुरु माउंट के ऊपर काफी क्लियर हैं। इस तरह की लाइंस को प्रोग्रेस लाइंस कहा जाता है, जिनके हाथ पर यह रेखाएं मौजूद होती हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर काफी अच्छी तरक्की पा लेते हैं। और इवन इनका जो गुरु माउंट का ट्राइरिडल है वो भी सेंटर में बनता हुआ आपको दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर ट्राइरिडल तीन तरफ से आने वाली जो बारीक फिंगरप्रिंट वाली लाइंस होती हैं उनसे बनने वाले सेंटर पॉइंट को कहते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से बारीक फिंगरप्रिंट वाली लाइंस चल के आ रही हैं इनके हाथ में, जो यहाँ पर एक बिल्कुल सेंटर में एक अपेक्स क्रिएट कर रही हैं। और यहाँ पर यह चीज देखने वाली है कि ये अपेक्स कहाँ पर बनता है माउंट के। अगर बिल्कुल मध्य में बन जाए तो बहुत अच्छे रिजल्ट। यहाँ थोड़ा सा शिफ्टेड है, लेकिन एक प्रोमिनेंट गुरु माउंट को यहाँ पर यह स्ट्रेंथ दे रहा है, इनका जो ट्राइरिडल बन रहा है। तो माउंट गुरु माउंट अच्छा रहने वाला है, फैमिली की तरफ से व्यक्ति को सुख मिलते हैं, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी रहती है। ऐसा व्यक्ति काफी अच्छी नॉलेज अपनी लाइफ में गेन करता है और यही नॉलेज व्यक्ति को समाज में मान सम्मान दिलवाने में हेल्प करती है। उसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं इनके अंगूठे पर भी एक छोटे साइज का यव का चिन्ह बनता हुआ, आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर कुछ इस तरह से यहाँ से लाइन जुड़ी हुई और आगे चलकर एक यव का चिन्ह बनता हुआ, अंगूठे के ऊपर ऐसा चिन्ह बनना जिसे हम बुद्धाज आई कहते हैं, व्यक्ति को धनवान बनाता है और इवन काफी अच्छी नॉलेज देता है। तो नॉलेज के लिए यहाँ पर दोनों चीजें इनके हाथ में प्रेजेंट हैं, एक उभरा हुआ गुरु माउंट और एक यव का चिन्ह। ये दोनों चीजें यहाँ पर प्रेजेंट होना इन्हें काफी अच्छी सिक्स सेंस भी देगी। चलिए आगे देखते हैं और क्या-क्या नजर आता है इनकी लाइन से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहली चीज इनकी हार्ट की लाइन जो काफी अच्छी है और एक बहुत बढ़िया कर्व के साथ ऊपर की तरफ मुड़ती हुई। इस तरह की हार्ट की लाइन जो यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट प्लेस पर पहुंचती हुई और जो इसमें एक बहुत अच्छा कर्व बन रहा है, यह इंडिकेट करता है इनकी इमोशनल टाइप की पर्सनैलिटी को भी। थोड़ी इमोशनल टाइप की पर्सनैलिटी रहेगी और साथ ही साथ कोई भी फ्ला मुझे इनकी हार्ट की लाइन में नजर नहीं आ रहा। कुछ हल्की बारीक लाइनें यहाँ पर आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह की छोटी बारीक लाइनें हैं जो मामूली सेटबैक्स इनको दिलवा सकती हैं, लेकिन कोई भी मेजर इशू यहाँ पर मुझे इनकी हार्ट की लाइन से नजर नहीं आ रहा। ओवरऑल हार्ट की हेल्थ के लिए इस तरह की रेखा का होना बहुत अच्छा माना जाता है। काफी अच्छी हेल्थ यह इनके हार्ट की रहेगी। माइनर इश्यूज के अलावा यहाँ पर कोई भी मेजर प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी बाकी की लाइंस को क्या-क्या इंडिकेट करती हैं इनके बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो लाइन ऑफ माइंड है काफी अच्छी है, बिल्कुल सीधी माइंड की लाइन जो यहाँ पर एक शार्प माइंड को दर्शाती है और उसमें से निकलने वाली ब्रांचेस जो अपवर्ड जा रही हैं वो इस लाइन को और भी प्रोमिनेंट करती हैं। आप देख सकते हैं इस तरह की रेखाएं जो ऊपर की तरफ इस लाइन से निकलकर बढ़ रही हैं, वो भी मरकरी माउंट की तरफ। यह जो एरिया है मरकरी माउंट का है, जब भी माइंड लाइन से उठकर रेखाएं ऊपर की तरफ बढ़ती हैं तो यह व्यक्ति को जबरदस्त बिजनेस एक्यूमेन देती हैं और बिजनेस करने की क्षमता बहुत अच्छी रहती है इस व्यक्ति। बेशक ऐसा व्यक्ति बिजनेस ना भी करे तो भी किसी भी फील्ड में हो, यह जो ब्रांचेस हैं व्यक्ति को प्रोग्रेस दिलवाने में हेल्प करती हैं। तो यहाँ पर इनके हाथ में इस तरह की रेखा होना माइंड की इन्हें काफी धनवान बना सकती है और काफी शार्प माइंडेड टाइप की पर्सनैलिटी इनकी रहने वाली है। थोड़ा सा झुकाव है माइंड की लाइन में जो मिडिल एज के बाद थोड़ी इमेजिनेशंस को बढ़ाएगा, लेकिन कोई भी मेजर इशू यहाँ पर इनकी माइंड की लाइन से नजर नहीं आ रही। और अगर देखा जाए तो मनी ट्रायंगल जैसी फॉर्मेशन यहाँ पर होती हुई, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह की थोड़ी वेवी लाइन है और यह जो रेखा है इसको हम कहते हैं माइंड लाइन, और यह जो नीचे से चल रही है थोड़ी ओवरलैपिंग के साथ यहाँ पर इनकी भाग्य रेखा। तो इस तरह का एक मनी ट्रायंगल बन रहा है जो एक काफी शानदार मनी ट्रायंगल है। थोड़ा सा खुला हुआ है यहाँ पर ओवरलैपिंग है लाइन में, जिस वजह से थोड़ी दिक्कतें तो रहेंगी लेकिन काफी अच्छा पैसा यह अपनी लाइफ में एकत्रित कर पाएंगे। आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। लाइफ की लाइन यहाँ पर काफी स्ट्रांग है जो लगभग 80 के आसपास की एज को शो कर रही है और इनका शुक्र एरिया भी काफी उभरा हुआ नजर आ रहा है। अब देख सकते हैं इनकी लाइफ लाइन कुछ इस तरह से और एक डीप कट लाइफ लाइन है और लाइफ लाइन से हल्की ब्रांच बाहर की तरफ यहाँ से चलती हुई जो इंडिकेट करती है विदेश जाने की डिजायर को, और ऐसे व्यक्ति फॉरेन ट्रेवल्स भी करते हैं क्योंकि लाइन थोड़ा सा बाहर की तरफ निकल रही है। और अगर इनके शुक्र एरिया को देखा जाए तो शुक्र एरिया काफी स्ट्रांग है। शुक्र एरिया के ऊपर आड़ी रेखाएं भी मौजूद हैं। यह रेखाएं होना ज्यादा अच्छा नहीं माना जाता। इस तरह की रेखाएं होने से व्यक्ति को फैमिली की तरफ से सेटबैक्स मिलते हैं। लाइफ में फैमिली लाइफ थोड़ी डिस्टर्ब रहने के चांसेस रहते हैं इस तरह की रेखाएं होने से। और शुक्र माउंट और मंगल इनके दोनों प्रोमिनेंट है, जिस वजह से अग्रेशन काफी ज्यादा रहेगा। यह जो एरिया है यह मंगल का एरिया है और यहाँ नीचे वाला जो एरिया रहता है ये शुक्र माउंट है। अब देख सकते हैं दोनों की जो फॉर्मेशन है उभरी हुई, मंगल की वजह से अग्रेशन, गुस्सा, ये सब चीजें व्यक्ति के भीतर रहती हैं। ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम्स का भी व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। और शुक्र का एरिया उभरा हुआ तो कामुकता अधिक रहती है, लग्जरी चीजों का शौक रहता है व्यक्ति को और थोड़ा खर्चीला स्वभाव भी होता है। उसके अलावा आप देख सकते हैं इनका चंद्र एरिया काफी अच्छा है, थोड़ा सा दबता हुआ जिस वजह से थोड़ी डिप्रेशन जैसी, तनाव जैसी दिक्कतें भी लाइफ में आ सकती हैं, लेकिन ज्यादा दिक्कत नहीं है क्योंकि इनकी माइंड की लाइन काफी स्ट्रांग है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।